Hey guys, welcome back to the channel. तो गाइज आज की इस Video में हम लोग बात करने वाले हैं टॉप best flagship Smartphone जो कि आप तीस हज़ार के प्राइस रेंज में परचेज कर सकते हैं। मैं इन सभी स्मार्टफोन के बारे में डिटेल्स बताने वाला हूं इस Video में, इसके प्राइस, स्पेक्स, फीचर्स। तो उम्मीद है आप लोगों को Video पसंद आएगी और आप एक flagship Smartphone परचेज करना चाहते हैं तो ये Video आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए Video को शुरू करते हैं। Samsung Galaxy Note 10 Lite। Guys अगर इसके डिस्प्ले की बात करें तो 6.7 इंचेस का सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगा। 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, एच डी आर टेन का सपोर्ट्स है, जिसे आप काफ़ी अच्छा स्मूथली गेमिंग कर सकते हैं। बॉडी की अगर बात करें तो प्लास्टिक बॉडी आपको मिल जाता है ग्लास फिनिश के साथ, और यहाँ पर आपको मेटल फ्रेम देखने को मिलेगा। पैंतालीस सौ मिली एम्पेयर्स की पावरफुल बैटरी मिल जाती है फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ, जो कि आपको 25 वाट का fast charger in the box मिल जाता है। एक घंटे बीस मिनट में लगभग ये फुल चार्ज हो जाती है। एक्सिनोस 9810 का आपको यहाँ पर प्रोसेसर देखने को मिलेगा। मल्टीटास्किंग के साथ साथ आप पावरफुल गेम्स का भी इंजॉय कर सकते हैं। सीओडी और पबजी जैसे गेम को आप बिना लैग किए हुए खेल सकते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो एंड्रॉयड 10 यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। वन you आई 2.0 का सपोर्ट्स आपको यहाँ पर मिल जाता है। और अगर गाइज कैमरा की बात करें तो 12 मेगापिक्सल का आपको मेन सेंसर मिल जाता है। फिर आपको एक 12 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा मिलता है और अनदर 12 मेगापिक्सल का आपको टेलीफोटो लेंस मिलता है, जिसका वीडियो और स्टिल क्वालिटी काफ़ी अच्छा आउटपुट रिजल्ट निकाल कर देती है। आप इसको 4K तक रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 और 60 एफ पी एस में। अगर फ्रंट कैमरे की बात करें तो 32 मेगापिक्सल का आपको एक सिंगल कैमरा मिलता है, जिसे आप 4K recording कर सकते हैं 30 60 एफ पी एस पर। अब गाइज सबसे हाईलाइटेड इसकी फीचर्स की अगर बात करें तो इसमें आपको एक एस पेन मिलता है, जिसकी मदद से आप काफ़ी अच्छा एडिटिंग्स वगैरह कर सकते हैं। और गाइज अगर इसकी प्राइस की बात करें तो आपको लगभग उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में देखने को मिल जाएगी। वैसे ही इसका प्राइस जो है काफ़ी ज़्यादा था, लेकिन अभी इसका प्राइस को डाउन कर दिया गया है। अगर आप एक अच्छा स्मार्टफोन परचेज करना चाहते हैं, एक flagship Smartphone, तो आप सैमसंग गैलेक्सी नोट 10 लाइट की तरफ जा सकते हैं। उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आप इसको ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। वन प्लस नॉर्ड। तो गाइज डिस्प्ले की अगर बात करें तो 6.44 इंचेस का फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाएगा। 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट के साथ एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट दिया गया है। बॉडी की अगर बात करें तो दोनों ही साइड में आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन दिया गया है, front and back with plastic frame. अगर गाइज बैटरी की बात करें तो 4115 मिली एम्पेयर्स की आपको पावरफुल बैटरी मिल जाती है, जो फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। इन द बॉक्स आपको 30 वाट का एक चार्जर भी मिल जाता है। प्रोसेसर की अगर बात करें तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 765G का आपको यहाँ पर प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जिसे आप पबजी और सीओडी जैसे गेम को आसानी से खेल सकते हैं। बारह जी बी और टू फिफ्टी जी बी का वेरिएंट्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ऑपरेटिंग सिस्टम्स की अगर बात करें तो आपको यहाँ पर एंड्रॉयड 10 देखने को मिल जाएगा, ऑक्सीजन OS 10.5 का यहाँ पर आपको सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। कैमरा सेटिंग्स की अगर बात करें तो 48 मेगापिक्सल के साथ क्वाड रियर कैमरा सेटअप्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जिससे आप 4K तक रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 60 FPS पर। फ्रंट कैमरे की बात करें तो डुअल कैमरा सेटअप्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, 32 मेगापिक्सल का प्लस 8 मेगापिक्सल का आपको यहाँ पर कैमरा मिल जाता है, जिसकी मदद से आप 4K तक रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 60 FPS पर। तो गाइस अगर प्राइस की बात करें तो उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस रेंज में आपको इस मोबाइल फ़ोन को देखने को मिल जाएगा। अगर आप वन प्लस नॉर्ड लेना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन में परचेज कर सकते हैं, लगभग तीस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में एक अच्छा पावरफुल स्मार्टफोन्स आपको देखने को मिल जाएगा 5G supports के साथ। Vivo V20 Pro India का स्लिमेस्ट स्मार्टफोन। तो गाइज Vivo V20 भी पहले आया था, वो भी काफ़ी अच्छा रिस्पांस था इंडिया में, उसका काफ़ी अच्छा यूनिट्स जो है वो बिका था। Vivo V20 Pro में आपको 5G का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। अब देखना कि ये कमाल किस तरह का कर पाती है। डिस्प्ले की अगर बात करें तो 6.44 इंचेस का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जो HDR10 को सपोर्ट करती है। बॉडी की अगर बात करें तो मेटल ग्लास फिनिश में आपको इसके बैक पैनल को देखा जा सकता है, AF coating के साथ। कलर रिफ्लेक्शंस काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर बैटरी की बात करें तो 4000 मिली एम्पेयर्स की पावरफुल बैटरी देखने को मिल जाएगी। 33 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ इन द बॉक्स आपको 33 वाट का चार्जर भी मिल जाता है। प्रोसेसर की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको Qualcomm Snapdragon 765G का यहाँ पर प्रोसेसर आपको देखने को मिलेगा, जो काफ़ी अच्छा गेमिंग परफॉर्मेंस दिखाती है और आप इसमें मल्टीटास्किंग सो COD, PUBG जैसे गेम्स को आसानी से खेल सकते हैं। Eight G B one twenty eight G B का आपको यहाँ पर वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। एंड्रॉयड 10 का यहाँ पर आपको ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिल जाएगा, जो फन टच OS 11 के साथ आता है। 64 मेगापिक्सल का आपको प्राइमरी कैमरा देखने को मिलेगा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा यहाँ पर आपको मिल जाता है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसरिंग के लिए कैमरा मिलता है, जिसका आउटपुट रिजल्ट काफ़ी अमेजिंग है। आप नाइट मोड में भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा क्लियरिटी और कलर करेक्शंस के साथ। 4K तक आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 60 FPS पर। वहीं अगर फ्रंट कैमरा की बात करें तो 44 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल का आपको यहाँ पर सेंसर देखने को मिलेगा, जिसकी मदद से आप 4K recording कर सकते हैं 30 60 FPS पर। नाइट मोड में भी आप सेल्फी क्लिक कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा आउटपुट रिजल्ट आता है। प्राइस की अगर बात करें तो आपको लगभग उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आप इसको परचेज कर सकते हैं। तो गाइज आपको एक अगर अच्छा डिज़ाइन वाला स्लिमेस्ट स्मार्टफोन चाहिए, flagship Smartphone जो कि 5G supportable है, तो आप Vivo V20 Pro के साथ जा सकते हैं। इसका कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। Samsung Galaxy A52 5G। तो गाइज इस स्मार्टफोन की अगर डिस्प्ले की बात करें तो 6.5 इंचेस का सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। 120।
हर्ज का रिफ्रेश रेट के साथ। बॉडी की अगर बात करें तो फ्रंट में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन दिया गया है और बैक साइड में आपको प्लास्टिक बैक फिनिश देखने को मिलेगा। बैटरी कैपेसिटी की बात करें तो 4500 मिली एम्पियर्स की पावरफुल बैटरी मिल जाती है जो 25 वाट का फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। इन द बॉक्स आपको 25 वाट का एक चार्जर भी मिल जाता है। प्रोसेसर की बात करें तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 750G का प्रोसेसर यहाँ पर आपको मिल जाता है, एट जी बी रैम और one twenty eight G B ROM के साथ। ऑपरेटिंग सिस्टम्स की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 11 का ऑपरेटिंग सिस्टम मिल जाता है वन you आई 3.1 का सपोर्ट के साथ। कैमरा की बात करें तो आपको यहाँ पर क्वाड रियर कैमरा सेटअप्स देखने को मिल जाएगा जो 64 मेगापिक्सल का मेन सेंसर है, 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा यहाँ पर मिल जाता है, 5 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस है और 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसरिंग के लिए कैमरा दिया हुआ है। वहीं अगर सेल्फी कैमरा की बात करें तो 32 मेगापिक्सल का आपको यहाँ पर फ्रंट कैमरा मिल जाता है विथ 4K रिकॉर्डिंग के साथ। 30-60 एफ पी एस पर आप 4K रिकॉर्डिंग तक कर सकते हैं इसके सेल्फी कैमरा से। तो गाइज अगर प्राइस की बात करें तो लगभग अट्ठाईस हज़ार रुपये में आप इसको परचेज कर सकते हैं सैमसंग गैलेक्सी ए फिफ्टी टू फाइव जी, जो कि काफ़ी कमाल का स्मार्टफोन है, काफ़ी अच्छा कैमरा क्वालिटी है और प्रोसेसर भी काफ़ी अच्छा है। और इस प्राइस रेंज में आपको एक फाइव जी स्मार्टफोन मिलता है जो गुड लुकिंग है। तो आपको अगर एक flagship smartphone परचेज करना है तो आप सैमसंग गैलेक्सी ए फिफ्टी टू को कंसिडर कर सकते हैं। तो गाइज़ आपको ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। कोई भी सवाल या सुझाव हो तो हमें कमेंट जरूर कीजिएगा। इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिएगा, कोई भी सवाल करना हो मैं वहाँ डायरेक्टली मैसेज करता हूँ, आपके सवालों का जवाब मैं ज़रूर दूंगा वहाँ पे। तो गाइज़ उम्मीद करूँगा आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए गाइज़ आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।